लोगसबा चुनाफ को लेकर जोरो सोरो से चुनाफ प्रचाजवारी है इसी क्रम में उतर प्रतेश के मुख्य मंतरी यूग्या दितनात ने लखीम पूर खीरी में जनसबा को संबोधित क्या इस दोरान उन्होंने कहा कि आधर चुनाफ संपन्न हो चुका है पूरे देश में एक स्वरगूंज रहा है और वो है फिर एक बार मोधी सरकार मोधी सरकार के बारे में जो ये स्वरगूंज रहा है ये ऐसे ही नहीं है जनता और जनार्दन कहती है जो राम को लाए है हम उनको लाएंगे उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस के एक कथित गुद्धी जीवी ने कहा की राम मंदिर का निर्मान अनावश्यक है विराहुल गाधी के सलाकार है साथी क्या कुछ कहा सुनी बेन और भाईयो आधा चुनाव संपन्न हो चुका है चौथे चरण में आपको भी मद्दान में भाग लेना है पुरे देश के अंदर पुरे देश के अंदर एक स्वर कुज रहा है और वा है कि फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार मोदी सरकार का बेन और भाईयों यह मोदी सरकार के बारे में जो यह स्वर कुज रहा है यह विशे ही नहीं है جब जन्ता जनारदन से पूचते है कि आखिर इतना उच्छार उमंग का कारण क्या है तो एक ही बात कहते हैं जन्ता जनारदन कहती है कि जो राम को लाए है हम उनको लाएंगे यानि जन्ता जनारदन के मुँसे एक ही स्वर गुश्ता है जो राम को लाएं है हम उनको लाएंगे अब मुझे वताओ इतनी बड़ी संख्या में आप लोग है अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण अच्छा हुआ है ना सेमत है ना फिर एक कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी के लोग क्या बयान बाजी कर रहे है कॉंग्रेस के एक कफित बुद्धी जीवी ने क्या कहा उन्होंने कहा कि राम मंदिर का निर्माण अनावस्यक है ये राहुल गांदी के सलाकार है और ऐसे ही समाजवादी पार्टी के राश्ति महाद सच्यू है उनका बयान आया है राम मंदिर का निर्माण बेकार हुआ है